प्रश्ण आपको साहथ दिखाई दिया रहा होगा आपके दिया रहा है कि जो सीरी से हम लोग पढ़ रहे हैं पूरी तरह से जब आपको यह बात वीदीत और असपस्ट है कि 15 नमबर हमारे बाहर नहीं जाएंगे तो मैं अभीशे पढ़ना चाहिए आपके सामने प्रशन है कि भिनलों की तुलना पढ़ाते समय जिसमें अंस समान है जैसे तिन बटे पांच और तिन बटे साथ रोहित कोई लड़का है जो लोग लाइब देख रहे हैं फटाफट बताएं कि कौन सा विकल्प शही होगा यहां पे जो अध्यापक है उनके द्वारा बताया गया है कि तीन बटे पांच तीन बटे साथ इन दोनों में अंसमान है और इसमें साथ बड़ा है पांस इसलिए बच्चों ने बताया कि तीन बटे साथ बड़ा है इसमें से कौन सा विकल्प को शही करना है आप लोग फटाफट कमेंट करके बताएं जो वीडियो को लाइब देख रहे हैं यहां पर है रोहित तुल भिन्नों के अधर्णा नहीं जानता है रोहित ने अच्छी तरस अभ्यास नहीं किया है रोहित को भिन्नों को पेड़ाम के समझ नहीं है रोहित अंस और हर की अधर्णाओं को नहीं जानता है अब को और हमको एक बात विदीत होना चाहिए एक बात है अब को और आपको यह कहना यह समझना चाहिए कि इस प्रकार जो प्रिष्ण का एंसर होगा वह क्या होगा यह इसका राइट एंसर होगा तो जित्ते लोगों ने ए बताया था मतलब पहला भी कल बताया था उन्स सभी के उत्तर पूरी तरीके से सही है कैसे सही है एक बार मैं और आपको बताना चाहूंगा कि दिखिए रोहित तुल भिलनों की आउधानाय नहीं जानता मतलब यदि किशी भी दिएगे दो भिलन के अंस बराबर हो अगर अंस बराबर हो तो जिस भिलन का हर छोटा होगा वह भिलन बड़ी होगी यह बात जानते रहेगा वह इस आउधाना से परचित नहीं था हम लोग को क्या बताना है कि जो रोहित था मकिस रोधान परचित नहीं था कि जब किशी दो भिलनों में धान समरी बात को सुनिएगा जब किशी भी दो भिलनों में अंस बराबर हो दो या दो से अधिक भिलनों में अंस बराबर हो तो जिस भिलन का हर छोटा होता है वह भि से दिखेगा अगला कह रहा है कि भिन्नों की अधार्णा से परचित करने के लिए सिच्छक किस से शुरुबात कर सकता है चार बिकल्प दिख रहे हैं और अब इक चारों बिकल्प एक अधिया वक्त कर, कर देखिए कर आप अधिया करते हैं आप इतना सोचते हैं कि इतना समझते है उन सभी बातों का पता चलता है बस और कोई लोग लाई है जो लाइब में जवाब देशकें जवाब देना सबसे बड़ी बात है कि आप तैयारी कर रहे है कि अगर भिन्नों की अधार्णा से परचित कराना है तो वहां उन्हें बच्चों को जैसे आप दिया गया है यह ब कर रहा है विविन्नों के अंसर हर को परचान करने भी गलत है कि यहां पर सिच्छक को भिन्न की आउधार्णा से परचित करना किस्चे भिन्न की आउधार्णा से तो यहां पर अगर आपने विकल्प का चैन कि दूसरा किया है इसका मतलब आपने उत्तर शही दिया है वायन और सभी लोगों ने इसका उत्तर भी बताया है तो आपका कॉंसर्प मुझे लगता कि क्लियर हो गया होगा कि कैसे आपने किया कि भिन्नों के अधार्णा से परचित कराने के लिए कैसे सुर्वात करते हैं इसके एकदम राइट एंस वर है उनके आसपास की वस्तों कि भिन्न तक प्रिवेसर पेपर को नहीं खांगा लेंगे तब तक आप सेलक्षन के नजदीक नहीं पहुँद सकते मैं आगे बढ़ाओ अगले पैशन की तरफ अगला प्रिशन ध्यान से पढ़िएगा समझेगा यहां पर कह रहा है कि बच्चे के परियावरण में जो वस्तु लु कि ऐसे कुछ वस्तु लुडकती हैं कुछ फिशल्थी हैं और यह कहां दिया गया है गणित की जादू में न्सेट कच्छा 2 में तो अब बताएए न्सेट की कच्छा 2 की पाथे पुस्तक में इस तरह का सुझाव समझने में सिच्छक की क्या मदेद कर सकती है क्या साहता कर सकतेये सभी लोग andra-four कमेंड करें जबंद जौन लाइब है वो मुझ करके अपना प्रेजेंड कर दे था कि मैं विधनेम आप लोग को जानता हों कि कौन उसका में फीर प्रेजेंट पार्याएं कौन पून इस वीडियो को बाद में देख रहे हैं जैसे जूड़ेगा वीडियो को लाइक करिएगा और लाइक करने के वाद सस्क्राइब करके शेयर जरूर कर दीजेगा यह आप सभी का करतब है जितना मेरा है तो बताइए चलिए शीजी आप भी है पूरा नाम तो नहीं समझ में नहीं आता है न आएए आप यह लोग बात करते देखिए कि बच्चों को लुढकती चीजों पर चर्चा करना चाहिए उसका उद्देश क्या होगा आसपास की चीजों में बच्चों का ध्याना कर्षित होगा जी नहीं चर्चा करना घ्ड़ेट कच्चा इसा तो ही है बहुत परिप्रेच्छों के कच्छा मस्तान देती यहां पर जो आपका राइट एंसवर होगा वह यह है जितने लोगों ने बताया है सभी के जवाब पूरी तरीके सही है क्योंकि निरदर्शन से संपूरीत रचनाय विद्यार्थियों की संकलपनाओं को बहतर तरीके स समझने में मदद करती है जैसे मैं यह आपको समझाओं कि व्रित कैसा होता है कैसा होता है मैं क्यादू रोटी जैसा होता है जैसा रोटी होता है वैसा होता है महिलाइस वीडियो को लाइप देख रही है तुरंत समझ जाएंगी मतलब ब्रित कैसा होता है गोल हम जो रोटी यहां पर हम लोगों ने जो देखा वो पूरी तरह से समय लिया कि रोटी का मतलब यह गोली होती है तो यहीं पर इस बात को दिया एक अच्छा दो में जो गणित पढ़ाने का उद्देश रहे जहां पर चीजे लिड़कती हैं समझाया गया उसका एक मात रुद्देश है कि बच्चों के दिमाग में उसके क्या बन जाएगी चबी पूरी तरह से असपर्श्ट्रूप से बन जाएगी आगे प्रशने की तरफ उमीद करत दुनिया कुछ ऐसी दिखती है यह क्यों रखा गया माने जो पाट के नाम है ऐसा क्यों रखा गया है कबाड़ी वाला भुपाल की सेर जौनपूर की सेर दुनिया कुछ ऐसी दिखती है इस पाट को इने नामों से रखने का सबसे प्रमक उद्देश क्या है बताई आपको इस नाम से इनका रखने का एकमात रुद्देश क्या है सभी लोग अपने जबाब देते हैं कि मेरा उद्देश को विकल बताना नहीं है हमें उन तक्तियों को आपके सामने खोल कर रखना है भविश्वेगर ऐसे जूड़े प्रश्णायत आपके गलत पहूं इस बात का आप से ज़्यादा हमें ख्याल रखना है बताई आपनों कि उन्हें अलग से समझाने के लिए यह बहुत से लोगों ने सही जवाब दिया है जी नहीं फिर क्या रहा है पाठों में गणती विश्वस्तों का अनुमाल लगाने के लिए विद्यार्थियों को चु जोड़ा होगा तो वहां पर आपने एक बात सिखा होगा कि दैनिक जीवन को को अच्छा से जोड़ना अच्छा को दैनिक जीवन से जोड़ना यह हमारा NCF 2005 कियाता है इसलिए जोतने लोग भी प्रेट क्लास कि हैं वो लोगी बात जानते रहें कि सिख्ण आपको नहीं पढ़ना है केवन आपको जी यहां डेली क्लास है तो आपको इतना चीज़ें पढ़ना है कि अगर आपने NCF 2005 एक बार क्लियर कर लिया तो आपके कॉंसेप्ट किल हो से मोपते हैं ताकि उन्हें ये सारे क से उनके निके दिमाग के बन जागिए अगर मैं आपको पढ़ा रहा है जैसे मैं गडरीट पढ़ा रहा हूं मुझे को-ई उदारण देना है या मैं पर्यावल में परफा रह में परफा आपको नाओ अगर मैं अमेरिका के तो दुसरी कि अप्र आपको सबसे साही सबसे पहले और क्यों आय गा बताई ये कारण क्या हो उसका कमेंट करके बताई ये देखे गाओं का गाओं का क्यों समझ में आएगा कि हम अपने आसपास की चीजों को जल्दी समझते हैं जैसे अगर मैं कह दू आपका घर कैसा है तो मुझे तो नहीं पता लेकिन आपके दिमाग में तुरंद बन गया आपका घर कैसा है जैसे मैंने कहा कि आपके पापा का नाम क्या है तुरंद आपके दिमाग में आपके पापा का चित्र बन गया आपके घर का दरवाजा कैसा है कि मुझे नहीं पता आपको पता चल गया क्याशा कि आपके दिमाग में उसकी तुरेंट छबी बन जाती है इसलिए NCF 2005 कहता है कि हमें बाहर की दुनिया का अच्छा से जोड़ कर पढ़ानी चाहिए जीवन से रिलेटेड होनी चाहिए और हमें ऐसे एक जमपल देना चीज उनकी आसपास हो जिन्हों उधारन को महसूस कर सेगे अच्छा से चक वो नहीं है जो अच्छा पढ़ाता है अच्छा से चक वो जो अच्छा समझाता है इस बात को आप लोग भली भाती जानते रहिएगा मैं अगले प्रश्ण की तरफ मुमीद करता हूं यहां से आपके कॉंसेप्ट किलियर हो गया है ठीक चली आगे चलते हैं कोई दिक्कत को समस्षा तो नहीं है न कोई डाउटो सकते हैं दस बार पूछेंगे दस बार बता हो कि मैं आपके सेलेक्शन के लिए पढ़ा रहा हूं टाइम पस करना मेरा उद्देश नहीं है अगला प्रश्ण है गणित करने की युक्ति के रूप में सवाल हल करना सामील है तो सभी लोग फटा-फट कमेंड करके बताएं क् कि आपको एक बार मैथमेटिक्स वर्ली जी लेनी दुर्गिस उसके बाद आपको प्रिविएस एर पेपर के जो प्रस्ण है अगर उन्हें तोल कर समझा दिया जाए वोकि परिच्छा में जो प्रस्णात हमेसा नए लगते हैं जब नए लगेंगे हमें लगता सर कैसे किया कि यह गलत हो गया अब अभ्यापक अभ्याद देखिए तो बास सही है कि अभ्याद भी जाता हो प्रश्ण भी जाता हो लेकिन यहां पर गणित करने की युक्ति के रूप में शवाल हल करना शामिले तो यह इसका जो राइट एंसर होगा वो जायतर लोगों ने श्रही बत करना चाहा है कि जो सवाल करने की युक्ति होती है वो हमारी किरिया कलाप पर तो हम जल्दी शिकते हैं जैसे एगर आप छोड़ा सा मैं आपको एजम्पल दूंगा सायद आपको समझ में आजए एगर कोई डॉक्टर की घर पैदा हो जाता है उसे सुई लगाना जाता है अ भहाँ पर हम उसे देखकर स्रीकते मैसूर्श करते हैं तो यही चीजे हमारे गणित के साथ होती हैं अच्छा टीचर वो नहीं है जो गणित पढ़ाता है अच्छा टीचर वो जो गणित समझाता है और ncf 25 ये कहता है कि प्राथ्मी कच्छा में हमें क्या करना है शिखाना होगा के लिए मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले पश्टन की तरव अगर यहां से किसी के मन में कोई डाउट हो तो आप पूछ रहे हैं यह बात आपको हमसे ज्यादा विधीत होना चाहिए चलिए तब आगे चलते हैं एक सवाल आपके सामने है और आपको दिखी भी रहा होगा कि प्रात्मिक अच्छाओं में आका और अस्थान की समझ को बिख्षित करने के लिए निम्निखित कारियों को क्रम से लगाई है आप लोग जो लोग लाइब देख रहे हैं वह इंसे भी को क्रम से लगाएं कि यहां पर हमने देखा है कि आत्मिक अच्छा में आका और अस्थान को बिख्षित करने के लिए यहां पर मैं कुछ चीजा असपश्ट कर देना चाहूंगा कि सबसे पहले क्या होगा कि बच्चों को कैसे दिखाएंगे कौन से आकिरत उन्हें दिखाना पशंद करेंगे आखिया मैं आपको बाइमेर समझाता हूं कर्किरने कैसे आप समझाएंगे वि zrobić अगैङ से हंव्लों के ने सबसे पहले दिखा दिये ईह क्या है हैं यह कौन से आकरति है य आकरती कैसी है ठीक है कि यह आकरती कैसी है तो इन चीजों के बारे में हम लोग क्या करेंगे बच्चों से सबसे पहले चर्चा करेंगे सबसे पहले बच्चों को हम 2D आकृति दिखाएंगे 2D का मतलब क्या होता है मैंने ऐसे आकृतियों से बच्चों का हम परचे कराएंगे जो जिनकी दो भूजा है मतलब लंबाई चोड़ाई हो मने दो हो जो नहीं बात को समझते चलिए गाए टूडी हो जैसे कहें दिया सर इसकूल का दर्वाजा इसकूल का दर्वाजा कैसा है तो दर्वाजा और खिड़की जब बच्चों को पढ़ाते हैं तो बच्चा ये नह जबन घना आयत पर वहीं समझता चौकोर है बस वह सभी चत्रभुच को चौकोर समस्ता शभी गोली वस्तु को बृत्त समझना बृत्त को गोला वस्तु समझना शुरू कर देता है तो इस प्रकार बच्चों को सबसे पहले क्या करेंगे यहां पर हम तूडी आकृतियों को चाटने का काम करेंगे सबसे पहले उसके बाद तूडी आक्तियों की भुजाओं और सिर्सों का अवलोकन करते हैं उनकी विस्यस्ता का मिलान करेंगे उसके बाद क्या करेंगे कि भाईया इसकी विस्यस्ता क्या क्या वो बताओ माने कौन दो टांग वाला कौन तीन टांग चांग फाउज थांग तो नहीं हम यह बताएंगे पहले वह टूडी जान जाएंगे टूडी किसमें जिसमें दो ही चीज दिख रहें जो शम्तल हो पूरा जै साइकल का टाया तो दोनम उसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह भुजा है, यह अपकी क्या होगी, सीड्स हो गई, फिर यह भुजा हो गई, फिर यह विकड हो गया, इनके विस्थे में क्या करेंगे, बच्चों से हम चौचा करेंगे, फिर, फिर क्या करेंगे, उनकी विस्थाओं में सहज बुद्धी का वर्ण करेंगे, तो हम पहले क क्या करेंगे पहले इसका जो भी कल्ब होगा वह दूसरा इसका प्राइटर्ट लिए और वान हिले का जब आपको पढ़नी है वान हिले की वहाँ पर इस चीज को मौर असपश्ट कर देंगे जो वान हिले की थेयरी आपके सेलवस्ट में है और सीटेट में कई बार पूछा ज इसको कोची समझ में नाया तो फटा फटा आप लोग पूछ ले है कि मैं इस सब्सक्राइब करें करके जो गणित में निदानात्मक परिष्ण का उद्धेश क्या है जो आशान प्रिष्ण मैं चाहूंगा कि जो लूइ वीडियो को लाइब देख रहे हैं जो सभी इस प्र कि आसान प्रस्टन है लेकिन फर्क कितना है कि आपको जवाब देना है और इंसे आटी के आधार पर देना है सब्सक्राइब जवाब देन जो लोग लाइब देख रहें कि उत्तर देने से एक बात तौस्पस्ट हो जाता है कि हम आप यह जान पाते हैं कि प्रस्टन को हल कैसे करना का परिच्छाल में गलती ना होगा गरित्म निदात्न परिच्छन का होता प्रगति पत्रत को भनना यह कि तो कुछ नहीं होगा अगरे अगरे देखते हैं कि सनातन परिच्छा के लिए प्रश्ण पत्रत की योजना बनाना यह भी नहीं है अब यह आओ कि प्रतिपुष्ट्री फिडवैक देना यह तो नहीं यह तो उनके लिए क्या है कि मैंने स्बैर में पढ़ाता बच्चों समझ में नहीं द्रटियों को जनरा चीं सब्से疹ने द्रश्ण बने अब बच्चों सब्सेशिए . जो बच्चच में क्या दिकते आ Coming आगर कर शोखो सकतको अ इस वाच से वाप्छाँ मैं बीच-बीच में पूशता रहता हूं क्लियर हुआ तब मैं आगे बढ़ूं ऐसा पूछने का इक मात रुदेश ही होता है ताकि मैं आपके जो कॉंसेप्ट है उसको भली भाती तरीके से क्लियर कर सकूं कोई डाउट होता पूछ सकते हैं वरना फिर मैं आगे बढ़ू अगले पैसने की तरह मुमीद करता हूं ऐस से परचित कराने के लिए एक सिच्चा को किस चीज से सुरूआत करना चाहिए अराम से जवाब दीजिएगा बहुत ही आसान नवापको क्या पढाना च्छेटरफल पढाने एरिया कैसे पढ़ाएंगे पूंपूह फटा-फट कमेंट करें बताएं कि एरिया कैसे देखे पहले मैं आपको बता दू कैसे विकल्प को छाटा जाता परिक्षा हाल में तो आयत की लंबाई और चड़ाई का पता लगाना आयत के छेतरफल सूत्र का प्रियोग नहीं करना है यह विकल्प कर ले आगे चलते हैं इकाई वर्ग की गढ़ना की सहता करना तो परचित कराने के लिए हमें इकाई वर्ग और गढ़ना नहीं बच्चों कराना है किसलिए एंसियव दोजार पांच के अधार आगे देखे हैं कि भिन आकारों की आकरतियों का च्छत्फल ग्याद करने के लिए सूत्रों का स्पश्ट करना है कि मैंने आपको पहले बताया सूत्र का भी प्रियोग हमें नहीं करना है अब आता है जो आपका मेन उत्तर वह है यह कि हथेली पत्ते पैंसील नोटबुक आधी भी फिर मुस्तों की सहता से किसी आकरति की च्छत्रफल की तो ना करना मने कौन जादा स्थान गरती है कौन जादा स्थान लेती है इस बात को बच्चों को समझाना और जो बच्चे समझने लगेंगे तो धीरे-दीरे जान है कि कोई वस्तों जितना रखते हैं जितना स्थान घिरती है हम उसे च्छत्रफल के लेकिन इस को समझाने के लिए फेले आथेली दिखेंगे बताए कि हथेली बड़ी है अध्यापक की बच्चों की सीधी सी बात है कर आप अध्यापक की अध्यापक है तो आपकी हथेली बड़ी होगी उम्रिकेश आप से प्रात्मी कच्छा की बच्चों की छोटी होगी तो एक और ना समझ में आया फिर सभी बच्चों की हथेली दिखाएं इसका मतलब वो अभी थोड़ा सा शत्रफल की आउधार्णा समझे जो आपको पूरी तरश से आगे समझाना है फिर आगे वरते हैं पत्ता जो पेड की पत्ते लाते हैं कहते हैं सब किसका पत्ता बड़ा है तो कहते हैं सर नीम का छोटा है लेकिन नीम का छोटा है लेकिन एरिया की ओधना को शमझ रहें उनके दिमाग में एरिया की ओधना बैठ रही है और यही आपका एक मात्र उद्देश से हैं नोडबुक कॉपी रखना किसी की छोटी वाली होती है किसी की बड़ी कॉपियां होती है इस बात को सुबच्चों को परचित कराना आदी विभिन मुस्तों के शायता से सबसे पहले हम उनके छत्रफोलों में तुलना करा सकते हैं और इसके लिए यह एक्जांपल सबसे बेस् पूशकता है कि मेरा उद्श केवल केवल आपके सलक्षन के लिए पढ़ाना है इसलिक्दम आराम से पढ़िए कौंसेट को किलियर करते चलिए अगर एक बार आपके कौंसेट किलियर है भविष्ट में ऐसे प्रस्ण से कभी दिकत नहीं होगी ठीक है तब तक के लिए रु जब राजन के सामने साब्दिक समझ्षाएं आती है तो प्रायक पोस्ता है मैं जमा करूँ या घटा हूँ मैं गुणा करूँ या भाग दू इस तरह के प्रश्ण बताते हैं कि उसे क्याचिस समझ में नहीं आया फटाफट कमेंट करके बताएं जो लो इस वीडियो को ला आप कमेंट करें बताएं राम के पास बाराम थे उसमें कितना और मिला दे वो पंद्रा आम हो जाए इसमें जोड़ना है कि घटाना ऐसे प्रश्णों को हल करने के लिए राजन को किस प्रकार की समझ्याओं का सामना करना पड़ेगा तो आये इसके बारे में हम लोग तथ् तो यहां हम देखेंगे कि इसका मतलब राजन को राजन की भासा समझने में कटना होते जी नहीं वह भासा तो समझने में उसे कटना ही नहीं हो रही है उसे भासा को समझने में कटना ही नहीं हो रही है राजन कच्छा में बाधा डालने का उसर खोसता जी है ऐसी बात नहीं उसके सामने समल समस्य आ रही है थे सब्सक्रीन सब्सक्राइब लेकिन राजन जोड़ा नहीं कर सकता है यह से इसा हो नहीं तया Twelve है कि जो राजन है जो राजन है वो क्या कर रहा है उससे संख्याओं के संक्रियां को समझ में नहीं आए कब जोड़ना है कब गटाना है कब गुड़ा करना है ठीक और कब भाग करना है तो हमने और आपने यहां पर एक चीज़ सिखा कि राजन को जो सब्स्यादा समझ्या आ रही है जो दिख रही है जो राजन महसूस कर रहा है वो यह देख पा रहा है कि संक्रियाओं को नहीं समझ पा रहा है उमीद करता हूं यह तथ जो थे वह आपको क्लियर हो गयोंगे के तत्र को पढ़ेंगे इंगाया अे बिखलव अपस्ट आपके भिंणों का योग पढ़ाते समय है सिख्चक कोई सिख्चक है नीच्टु भिंद दी आगया है एक बटे-दो प्लस एक बटे-तीन बच्चों की तुटी मिलती है कि बच्चा क्या करता है एक बटे-दो प्ल चोड़े देता हैं इस इस्तिती में सिच्छों को उप्चारात्मक कार के लिए क्या करना चाहिए जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं वो कमेंड करके बताएं उन्हें क्या करना चाहिए सब लोग फड़ाफट कमेंड करें और ऐसा प्रस्ण अपके सीटेट में दो से तीन बार पूछा है कि भिन्नों की आवधार्ना पढ़ाने से पहले ऐसे प्रस्णों को पढ़ाने के लिए प्रत्यक भिन्न के पैड़ाम समझने में जी नहीं यूकि बच्चों को अगर अल्सियम की समझ है तो यह पर पांच न करता वो दो तिन का अल्सियम निकलता यहां पर बच्चों के वाधिक अभिहास करें अधिक सदिक अधिक अत्ता भिन्न पढ़ाने से पहले हमें क्या करना पड़ता है भी यह को उसके पर यह पनवह दो रहना है यह व्याज सकता ने पता है कि यह व्याज को अच्छी तरीकें से जानते रहना होगा ठीग है को आगे वढ़ रहा हैं अगले पश्न की तरफ कि यहां पर देखेंगे कि ncf 2005 यह मानता है कि गणित में शोचने यों तरक का एक निश्चित तरीका नहीं होता शही बात है उसमें से दियेगी कथन में चुनिये जो उप्रोक्त सिधांद का पालन नहीं करता है जो उप्रोक्ष धांद का पालन करता है वही आपको बताना है कोण इंसे 2005 का पालन नहीं करता है तो देखे कैसे कच्छा के लिए क्रिया कलाप चुनना है अभ्यास चुनना है अलग लग है बच्छों के मनुदसा को देखते हुए है फिर क्या आगे पाटि पुस्तक में वस् क्या करना शूत्र बताना कि क्या होगा मैं आपको पहले बता दिया कि आप कि अंजयारalonी को सूत्र नहीं लिखवाना है सूत्र नहीं रटाना है सूत्र नहीं पढ़ाना है कंठस्त नहीं कराना है याद नहीं कराना है अस्मरण नहीं कराना है यह बाते जानते रिएगा किसमें में नकरात्म विकल्प का चैन करना था जो हमारे दियेगे प्रशने का उप्यक्त विकल अगर आपने पढ़ लिया और अगर इन तत्यों को नहीं समझा तो कहीं न कहीं हमें और आपको आगे चलकर दिखत हो शकती है मैं आगे बढ़ रहा हूं अब अगले प्रश्ण की तरफ कोई दिक्कत नहीं ने किसी को हो तो आप पुश रखते हैं अगले प्रश्ण आपके सामने है चाशलियूज होने के लिए क्या जरूरी है अधिकता सूत्र करना मैं मैंने आपको पहले बता है सुत्र भी नहीं याद करना है उत्तर देनेक तक्निक की निव पूरता ये भी नहीं है जब इस सभी चीज़ें नहीं तो क्या क्या होनी चाहिए अब आपको असपश्ट हो गया होगा इसका विकल्प तो यह है सभी अधार्णाओं को समझना जो समझ में आ गया जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे थे ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूं अब अगले प्रश्ट की तरह तक यह उने के लिए अधार्णा को समझना क्या उधार्णा इसमें कैसे लागो होगा इसके श्रंबंद को बताना यह हमारे और आपके लिए और आपको साब दिख रहा होगा कि अच्छा पांच के विद्यार्थियों को समतल आकरतियों के छेत्रफल की संकल्पना इसके द्वारा परिश्चीत कराया जा शकता है और आप चाहेंगे इस प्रस्ट का जवाब आप जरूर दे लेंगे इसको मैंने भी कुछ दिर पहले पढ़ाया था और अगर अपने मेरी बात को गौर से पढ़ा होगा अगर इस क्लास को ध्यान से पढ़ा होगा आप इसका जवाब तुरंत जवाब दे लेंगे मने तुरंत मने बीना समय गवाएं आप इस प्रस्ट का उत्तर आसानी से बता लेंगे बताई आपको सब लो एक अच्छा पांच के विद्यार्थियों को समतल आकृतियों को छत्फल के संकल्पना से किसके द्वारा प्रचीत के राजा सकता है आईए मैं आपको बताऊं कि करके मैं बिकल्प को हल बता रहा हूं आयत की लंबाई चोड़ाई का पता लगाना सू द्रणना करना यह भी गलत गालत मैं आपको बताया कि बिविन आकृतियों कि तुला पतियों के रहे हैं बच्चों के थीली में अंतर होगा वचल किसके भीणे किसके बड़ी तो चितरफल की आउधार डातना है वह उसकी क्या रते हैं परचित होते चलते हैं चोटी एक इसकी पैंसिल बढ़ी है तो इस प्रकार हम बत्चू के अंदर च्छत्रफल की आधायना है च्छत्रफल की संकलपना है उनके अंदर असपश्टूरूफ से बता बाते हैं इसपरकार दिएगे प्रस्णिकाइब सबसे सही उत्तर होगा हो क्या होगा चौता राय ट कि अगले प्रेश्ण की तरफ फिसे को दिक्कत हो को प्रेश्ण के सामने है गड़ित में गणना से सम्मंदित कौसल को किसके दौरा बढ़ाया जा सकता है कि यह गढ़ना कौसल को बढ़ाने के लिए कौन सी विदी का प्रियोग करेंगे आप भाई बता है कि गढ़ित में गढ़ना से करने स्रमंदित कौसलों को किष्के द्वारा बढ़ाया जा सकता है असान प्रिष्ट मैं है कि मटई आप लो जबाब दें आईये हम इसको अच्छाचा डिफाइन करते हैं बात को समझना यह हमारे लिए सबसे जादा महत्व पूर्ण है गढ़ित में गढ़ना समंदित कौसलों बढ़ाने के लिए किवाल एल्गोरिथम का वाड़न करना जी नहीं हमने आपको पहले बताया बच्चों को तथ्यों परिभासाओं से दूर रखना है संकल्पना और प्रक्रियाओं को अस्पष्ट करने के बाद अधिक अभ्यास कर क्यां रहा है कि कच्छा में अभ्यास ही तो किरियाओं गधैड मदी CB आजन देख रहे गृता वाने क्या थाया अगले अगले की तरफ किया था बच्चों उब इसमें सक्री भागेदारी निभाए नहीं तो गदिविदी कोई मतलब नहीं सुनने जैसा हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ रहे हम अगले पश्ण की तरफ अगला पश्ण है अच्छा तीन के बिद्यार्थियों को लंबाई की बिभी निकाईयों को पढ़ाने के लिए सिच्चक निम्निकिस सामागरी कच्छा में लेकर जाएगा एकदम आसान पश्ण है और आप चाहेंगे तो इस पश्ण का जवाब जरूर दे लेंगे अगर आप को कच्छा तीन के कच्छा में पढ़ाना है लंबाई की विभी निकाई पढ़ाने के लिए सिच्चक को निम्निकिस सामागरी को लेकर जाएगा इस विसे पर मम छोडा सा प्रकाश डालते हैं और जनने का प्रयास करते हैं खेराय कि सेंटिमेटरल रूलर नापने वाला टेप जी नहीं क्यूंकि हमें कोई भी मान की काई का प्रयूग नहीं कर लें सब्सक्राइब नापने वाली टेप जिसकी यहां पर यहां पर रहते हैं एक बड़ा साइसे दिवाल बनी होती है और वहां पर क्या दिया होता है लमवाई का मानक दिखा होता है उसके साथ साथ में इन सभी का प्रयोग करना है जो बचफ्चे देखते हैं जो आस्तुछ बनाते हैं जो कपड़ा सिलने वाला नापता है ऐसे लेकर जाहें उप जो बच्चे देखें समझे और जानते हैं उससे उनके आंदर क्या कि जिग्याशाओं जन्म लेंगी और हमारा और आपका एक मात उद्देश है कि बच्चों के अंदर जिग्याशाओं को उत्पन करना और जिब ऐसा करने में आप शफल हो जाएंगे तो एक अच्छे से चख हो जाएंगे और आपके कच्छा में बहतर स्कोर होगा और शभी को गणित समझ में आना शुरू होगा ठीक है इसी के साथ हम आगे बरते हैं अगले प्रश्ण की तरफ उमीद करते हैं कॉंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा अग्या प्रश्ण है कच्छा तीन के बालकों को शंख्या पदती पढ़ाने का क्या उद्देश्य होगा सभी करेंगे और कमेंड करेंगे जब आप देंगे को कौन से बिकल्प को ताला लगा जाए को उद्देश्य पदतेज्द तीन के बच्चों को अपको संख्या बध्यदी पढ़ानी है उसके लिए सबसे जो उप्युक्त चीज है उन्हें संख्याउं को साइकड़ा दहाई इकाई के रूप में देखना अस्थाने मान को शमर्षता को समझना मतलब यहां पेगर एक बात को समझें जैसे आप पूछ दिया जाए आपने पढ़ा भी होगा इसका दहाई चशार है गाई ओ और ऑका रही क्या वाहर है उल्ण करें है इसका मान अप लोग क्या दिखेंगगे बच्चो कैसे बताएगर इसके लिए चारंग को वाली संक्या का योग व्यक्लन करना यह व्यक्लन मने घटाना होता याद कर लिजेगा बड़ी संक्या को पड़ने में कौसर प्रवनता यह भी नहीं है चार दाहाई का मतलब दहाई का मतलब 10 होता है चार गुणे 10 प्लस 12 इकाई मने 12 गुणे एव क्यों हो जाएगा 40 प्लस 12 बराबर हो जाएगा 52 तो यहीं समझ को बताने का यहाँ पर प्रयास क्या जा रहे मने संख्याओं के एकाई दहाई सैकणा के शमूह में देखना उनके अस्थाई मान के साथरक्ता को जानना इसलिए यहाँ पर दियेगे प्रश्ण का जो राइट एंसर होगा यहाँ पर वो डीस का चौथा इसका सही जवाब होगा क्या आपको समझ में आ गया जो इस वीडियो को लाइब देखने क्या कमेंट करके वताएं क्या आपको एक कॉंसेप्ट समझ में आया कि कैसे हुआ तो मैंने अच्छे से जानने का प्रयाश करिएगा ठीक है हाँ आप लोगा सही जवाब आ रहा है ठीक हम अगले प्रश्ण की तरफ बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण है सबसे उप्रियोक्त ब्योरचना जिसका प्रियोग धनरासी की योग की कुशलता को आत्मसाहत करने के लिए किय जल्दी से फटा-फट कमेंड करिएगा यहां पे हम लोगों ने देखा कि सबसे उप्रियोक्त जिनका प्रियोक धर्रासी की योग की कुशलता को आस्पसात करने के लिए किया जाता है उनमें सबसे जैसे इसकी लिए क्या किया जाए प्तिरूप का प्रियोक क्या जाए सू इसलिए हमने क्या करना कि से दंधासिय की योग की को सलता के लिए रां जाम के पास 100 पछल करने के लिए हमें का करना पड़ेगा जो बच्चे हैं उनमें स्वयम प्रियोग करना पड़ेगा उनके इंतर स्वयम अभ्यास के गूंड आणने पड़ेंगे इसलिए इस प्रस्ट का दिया गया जो उत्तर होगा वह एश का राइट एंसर होगा एश का सही जवाब होगा तो मैं उमीद कर जुड़े रह सकते हैं बीना इस्पेस के दुर्गेश सा सच करेंगे वह इसकी लिंक भी होगी और ओल्लाइं क्लास और नोट्स के लिए 630-63-24367 पर वाट्सेप करके ऑल्लाइं क्लास नोट्स पीडियाफ सभी चीज़ा आपको उपलब्द हो जाएंगी इस्याटी पैटन पर बाकी चीज़ें मारे फेस्टूप पेज इस्टाग्राम ट्विटर इलंडी पर दुर्गेश राप जोइन कर सकते हैं ठीक है बहुत-बहुत धन्यवाद आज सी क्लास आपके खतम होती है फिर मिलते हैं अगले क्लास में तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आ झाले को